Hello friend, welcome to Vajirao Reddy institute. Today analysis के आज के अंक में हम 11 जून 2024 के तीन प्रमुख समाचार और उस पर आधारित पांच प्रश्नों को देखते हैं। ठीक है, इसमें से पहला समाचार है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा जो है गाजा में जो इजराइल का और हमास का युद्ध चल रहा है उसको उसको विराम को लेकर एक प्रस्ताव पास किया है और ये प्रस्ताव अमेरिका द्वारा समर्थित है और ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण है। और अमेरिका का कहना है कि अगर ये लागू हो जाता है, हमास इसको मान लेता है, तो ये फ़िलिस्तीन के और गाजा में, ख़ासतौर से फ़िलिस्तीन में स्थायी शांति के लिए हो सकता है। तो हम उसको देखने का करेंगे क्योंकि सात अक्टूबर के बाद से जब से ये चला है, जब भी कोई टर्निंग पॉइंट ये युद्ध का आता है मैं उस पर चर्चा करता हूँ, क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसमें होने वाले डेवलपमेंट को लगातार जानने की ज़रूरत है। दूसरा है, एक अध्ययन है सिंगापुर की एक यूनिवर्सिटी का, विश्वविद्यालय का, उसमें एक बड़े दौर का, यानी दो उन्नीस सौ अस्सी से लेकर 2020 तक के दौर में जो पार्टिकुलर मैटर 2.5 या कड़की वायु प्रदूषण होता है उसको लेकर वैश्विक स्तर पे अध्ययन किया गया है और ये पाया गया है कि करोड़ों लोग, अगर प्रिसाइज रूप से कहा जाए तो साढ़े तेरह करोड़ लोग जो है इस कड़की प्रदूषण के कारण पिछले 40 सालों में असमय मृत्यु का कारण बने हैं, यानी प्री मेच्योर उनका डेथ हुआ, यानी जो समय से मृत्यु होती उसके पहले ही वो मर गए हैं, यानी अगर ध्यान प्रदूषण नहीं रहता तो उनकी जान बच सकती थी। तीसरा मुद्दा है वो है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तीन करोड़ नए घरों को बनाने की बात की जा रही है। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में तीसरी बार सरकार बनी है और कल कैबिनेट ने अपना पहला मीटिंग किया है और कैबिनेट ने पहले मीटिंग में ही ये प्रस्ताव पारित किया है कि जैसे आबादी बढ़ने से घरों की मांग बढ़ गई है, उसको देखते हुए तीन करोड़ नए घर बनाए जाएंगे, जिसमें दो करोड़ घर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और एक करोड़ घर प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत बनाए जाएंगे। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। इसमें पहला है सुरक्षा परिषद में गाजा युद्ध समाप्त करने के उद्देश्य से संघर्ष विराम प्रस्ताव। यह सुरक्षा परिषद की मीटिंग का है और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी तक जब से सात अक्टूबर के बाद से आठ और नौ से इजराइल ने हमास पे गाजा कार हमास को लेकर गाजा पे कार्रवाई शुरू की है गाजा में, तब से कई बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने इसको लेकर प्रस्ताव पास करने की कोशिश की है, लेकिन जैसे पता है कि सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी और दस अस्थायी मेंबर होते हैं, जिसमें से स्थायी मेंबर के पास वीटो पावर है, तो अमेरिका काफ़ी समय तक इस तरह के किसी भी प्रस्ताव को वीटो करता रहा है। हालांकि 25 मार्च को एक प्रस्ताव पास हुआ था, वो रूस समर्थक रूस और चीन समर्थक प्रस्ताव था, क्योंकि अमेरिका उसमें से एब्सेंट रहा था। तो ये एक थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट था कि कहीं ना कहीं अमेरिका अब वो ब्लैंकेट सपोर्ट नहीं दे रहा है जो वो देता रहा है इजराइल को। लेकिन ये वाला प्रस्ताव और महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अमेरिका द्वारा खुद ही लाया गया है और इसमें इजराइल और फलस्तीन की जो अथॉरिटी है दोनों को साथ में रख के किया गया है। ये भी तीन ये तीन चरणीय प्रस्ताव है। आइए जरा इसको हम समझते हैं, क्योंकि अगर ये प्रस्ताव लागू हो जाता है तो अमेरिका के राष्ट्रपति का कहना है कि गाजा में युद्ध आज ही बंद हो सकता है और ये एक इस मुद्दे के स्थायी समाधान की तरफ या युद्ध के स्थायी समाधान की तरफ ले जा सकता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं परिचय के बारे में देखें तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 10 जून को गाजा में 8 महीने से चल रहे इजराइल हमास युद्ध को समाप्त करने के उद्देश्य से संघर्ष विराम योजना का समर्थन करते हुए अपना पहला प्रस्ताव मंजूर किया है। यानी ये कि युद्ध समाप्त करने को लेकर ये पहला प्रस्ताव था। 25 मार्च वाला जो प्रस्ताव था वह रमजान के महीने में एक महीने तक के लिए युद्ध विराम की बात की गई थी और ये अमेरिका द्वारा प्रायोजित प्रस्ताव है। इस पे मतदान 14-0 से हुआ है क्योंकि रूस इसमें भाग नहीं लिया था। वो भाग ले वो भाग उसको अब चूंकि रूस अमेरिका एक पेज पे नहीं आना चाहते हो, जो भी हो, लेकिन वो एब्सेंट रख के भी एक तरह से देखा जाए तो इस प्रस्ताव को उसने पास होने दिया है। जहां तक इस प्रस्ताव में बात है, अगर और थोड़ा सा देख लिया जाए तो राष्ट्रपति जो बिडेन द्वारा घोषित संघर्ष विराम प्रस्ताव का स्वागत किए हैं और कहा गया है कि जिसे इजराइल ने भी स्वीकार कर लिया है। यानी राष्ट्रपति बिडेन इसका स्वागत करते हैं और कह रहे हैं कि इजराइल ने इसे स्वीकार कर लिया है और हमास से ये आह्वान करता है कि अगर वह तीन चरणीय योजना को स्वीकार करे तो युद्ध आज ही समाप्त हो जाता है। और इसमें कहा गया है कि इजराइल और हमास बिना किसी देरी के, बिना किसी शर्त के इसकी शर्तों को पूरी तरह से लागू करें, क्योंकि यह उन दोनों के बीच जो संघर्ष, उस क्षेत्र में जो संघर्ष हो रहा है या जो फिलिस्तीन की समस्या है जिसको लेकर अभी युद्ध चल रहा है, उसके स्थायी समाधान की तरफ एक कदम हो सकता है। अगर देखें युद्ध का स्थायी अंत नजर आ रहा है, क्योंकि ये कह रहा है कि अगर इस समझौते में, देखिए कह रहे हैं कि बिडेन ने इस समझौते को न केवल एक युद्ध विराम यानी ट्रूस नहीं कहा है, वर्णित किया है जो अनिवार्य रूप से नाजुक और अस्थायी होगा, बल्कि यह एक ऐसा युद्ध विराम होगा जो युद्ध का एक स्थायी अंत होगा। यानी केवल यह ट्रूस समझौता या युद्ध विराम नहीं है, ये एक ऐसा समझौता है युद्ध विराम का, अगर इसे लागू हो जाता है तो ये युद्ध का एक स्थायी अंत करने की तरफ ये आगे बढ़ जाएगा। और ये अमेरिका के कूटनीति में भी एक आशाजनक बदलाव है, क्योंकि अमेरिका के नेतृत्व वाली पहल में इजराइल और फिलिस्तीन दोनों को शामिल किया गया है, जिसके कारण, और ये अमेरिका द्वारा स्वयं लाया है। अब तक अमेरिका द्वारा इजराइल के विरुद्ध किसी प्रस्ताव को नकारता गया, चाहे ये वाला पहले भी तो करता हो, लेकिन ये युद्ध के बाद से सिर्फ एक बार अमेरिका एब्सेंट रख के उसको पास होने दिया था। इस बार अमेरिका द्वारा स्वयं से लाया गया है और यह कहीं ना कहीं जो कार्रवाई होने से रोक दी जाती थी उसको रोकने को लेकर ये महत्वपूर्ण है। युद्ध विराम का तीन चरणी दृष्टिकोण, इस समझौते में युद्ध विराम को लेकर तीन चरणी दृष्टिकोण कहा गया है, जिसके जरिए युद्ध का स्थायी और व्यापक अंत करना है। यानी ये नहीं कि केवल ये युद्ध विराम है, युद्ध विराम तो शायद पहले चरण में ही है, लेकिन इसको अगर अपनाया जाता है चरणबद्ध तरीके से, तीन तरीके से, तो यह युद्ध का स्थायी अंत और सस्टेन, मतलब स्थायी और ब्रॉडर अंत इसका हो सकता है। जिसमें पहले चरण में कहा गया है, जो पहला चरण है वो कहता है कि तत्काल पूर्ण और संपूर्ण युद्ध विराम के साथ, यानी जो अभी युद्ध चल रहा है वो तत्पूर्ण तत्काल और पूर्ण और संपूर्ण युद्ध विराम हो जाए, और महिलाओं, बुजुर्गों और घायलों सहित बंधकों की रिहाई करना है, मारे गए कुछ बंधकों को, अवशेषों को इजराइल को वापस करना है, और फिलिस्तीनी जो कैदी हैं इजराइल के उसमें उनकी भी अदला बदली शामिल है। यानी कि जो बंधक हैं उसमें से महिला, बुजुर्ग और घायल हैं उनको तुरंत रिहाई करना है, मारे गए जो बंधक हैं उनका जो अवशेष है या उनके जो क्रिमेटेड है उनको उनको भी इजराइल को सौंपना है, और फिलिस्तीनी कैद, इसके बदले में फिलिस्तीनी कैदियों की अदला बदला होगी। इसके बदले में इजराइल क्या करेगा, ये तो हमास से उम्मीद की जा रही है, इजराइल क्या करेगा, जो आबादी वाले क्षेत्र में इजरायली बलों की का, कार्रवाई है वहां से वापस हो जाएंगे। यानी जो अभी इजराइल रफा में कर रहा है या जहां भी आबादी है, अगर वहां पे इजराइल कार्रवाई कर रहा है तो वहां से वो अपने को पीछे खींच लेगा, और उत्तरी क्षेत्र सहित पूरे क्षेत्र में फिलिस्तीनियों को उनके घरों और मोहल्लों में वापसी हो जाएगी। जो अभी उत्तरी क्षेत्र से लड़ाई शुरू हुई थी, रफा तक पहुंच गया था दक्षिण में, ये कह रहा है कि अगर उसको तैयार हो जाए, वो सारी चीजें कर ली जाती हैं तो इजराइल आबादी वाले क्षेत्रों से वापस हट जाएगा और जो लोग हैं वो अपने घरों में वापस आ सकते हैं, और बड़े पैमाने पर मानवीय सहायता, सुरक्षित और प्रभावी वितरण की मांग इसमें की गई है। यानी कि हमास अगर बंधकों को रिहा करता है, महिलाओं को, घायलों को और जो कुछ मृत्यु अवशेषों, मृतकों के अवशेषों को लौटाता है, तो ये इसके बदले में इजराइल फिलिस्तीनियों को कुछ छोड़ेगा और जो आबादी वाले, शहरी वाले क्षेत्र में, आबादी वाले क्षेत्र में इजरायली सेना है वो वापस आ सकती हैं, बाहर नहीं निकलेंगी, लेकिन गाजा में आबादी वाले क्षेत्र से वापस हो जाएंगी। और जो नागरिक हैं फिर गाजा के, वो उत्तरी गाजा में जाके अपने घरों में रह सकते हैं। और इसमें एक बात और कहा गया है कि ये टाइम दिया गया है, जैसे देखिए इसमें टाइम दिया गया है कि पहली पहली चरण की वार्ता के लिए छह सप्ताह का समय दिया गया है। इसमें यह है कि अगर छह सप्ताह के बाद भी वार्ता जारी रहती है, महत्वपूर्ण है कि पहले चरण की वार्ता में छह सप्ताह से अधिक समय लगता है तो वार्ता जारी रहने तक युद्ध विराम जारी रहेगा। यानी ये नहीं कि छह सप्ताह हुआ नहीं हुआ तो चलो फिर से शुरू कर दे, ठीक है। ये चीजें इसमें एक बात कही गई है कि अगर वार्ता जारी रहती है तो युद्ध विराम बना रहेगा। दूसरा चरण, दूसरे चरण में शत्रुता का स्थायी अंत करने की बात की गई है, जिसके तहत गाजा में अभी भी मौजूद सभी बंधकों को रिहा कर दिया जाएगा तथा गाजा से इजरायली सेना की पूरी तरह से वापसी होगी। ये दूसरे चरण में होगा। अब अगर ये दूसरा चरण पूरा हो जाएगा तो इसके बाद तीसरा चरण है, इसमें गाजा के लिए एक प्रमुख बहुवर्षीय पुनर्निर्माण योजना शुरू की जाएगी। यानी जो गाजा में नुकसान हुआ है वो कई मल्टी ईयरली, एक साल में तो होगा नहीं, दो साल, तीन साल, चार साल का एक बहुनिर्माण योजना शुरू की जाएगी। और गाजा पट्टी में जो कुछ बचे हुए मृत बंधक के अवशेष होंगे उनको इजराइल को लौटा दिया जाएगा। ये पूरा तीन चरणी चीजें हैं। देखिए इसके तहत ये वापस हो जाएगी और तीसरे चरण में आके इजराइल गाजा के पुनर्निर्माण के लिए भी योजना लागी लाई जाएगी। कोई जन जनसांख्यिकी या क्षेत्रीय परिवर्तन नहीं। इस प्रस्ताव में यह भी कहा गया है कि इजराइल गाजा में कोई डेमोग्राफिक चेंज नहीं करेगा या कोई टेरिटोरियल चेंज नहीं करेगा। यानी सुरक्षा परिषद ने कहा है कि गाजा पट्टी में जनसांख्यिकी या क्षेत्रीय परिवर्तन के किसी भी प्रयास को अस्वीकार कर दिया गया है। यानी एनक्लेव का जो क्षेत्र, यानी जो गाजा पट्टी का क्षेत्र है, न उसको कम करने वाली कोई कार्रवाई होगी और न ही उसमें लोगों को बसाया जाएगा। और साथ ही साथ इसमें द्विराज्य समाधान, ट्वी स्टेट थ्योरी, जिसका अमेरिका भारत भी समर्थन करता है, उसके दृष्टिकोण के तहत सुरक्षा परिषद अटूट प्रतिबद्धता व्यक्त करती है और दोहराता है कि जिसके तहत दो लोकतांत्रिक राज्य होंगे, एक इजराइल और दूसरा फिलिस्तीन। ये अंतर्राष्ट्रीय कानूनों और संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रासंगिक जो प्रस्ताव होंगे, नियम होंगे, उसके अनुरूप सुरक्षित और मान्यता प्राप्त सीमाओं के भीतर शांति से रहेंगे। ये भी इस प्रस्ताव में कहा गया है। यानी जो द्विराष्ट्र सिद्धांत बात की गई है, सुरक्षा परिषद उसके लिए अपनी प्रतिबद्धता दर्शाता है। दोनों लोकतांत्रिक राज्य इजराइल और फलस्तीन शांतिपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के तहत एक दूसरे से साथ रह सकते हैं, ये बात भी इसमें कही गई है।
अमेरिका की प्रतिक्रिया, चूंकि अमेरिका द्वारा लाया ही गया है तो उसकी भी प्रतिक्रिया देख लें कि यदि हमास सुरक्षा परिषद द्वारा अनुमोदित समझौते पर सहमत हो जाता है तो लड़ाई आज ही रुक सकती है। और ये कहा गया है कि हमास को भी समझ लेना चाहिए कि हम अंतर्राष्ट्रीय समुदाय एक ऐसे समझौते के साथ खड़ा हुआ है जो लोगों का जीवन बचाएगा, गाजा में फिलिस्तीनी नागरिकों के पुनर्निर्माण और उपचार शुरू करने में मदद करेगा और आठ महीने की कैद में जो बंधक है उनको अपने घर को वापस लाएगा, अगर हमास ऐसा करने से सक्षम हो जाए। अगर हम इजराइल की बात करें तो इजराइल कहता है, उसकी प्रतिक्रिया है कि युद्ध का उद्देश्य अपरिवर्तित है। हालांकि अमेरिका का कहना है कि इजराइल से वो इस समझौते पर सहमत करा लिया गया है, अब हमास को करना है। लेकिन इजराइल का कहना है कि सात अक्टूबर के पहले के पहले कुछ दिनों से ही, यानी सात अक्टूबर के बाद के पहले कुछ दिनों में उसके देश का लक्ष्य बहुत साफ साफ था। क्या था इजराइल का लक्ष्य और क्या है इजराइल का लक्ष्य? लक्ष्य हमारे सभी बंधकों को वापस घर लाना और हमास की क्षमताओं को नष्ट करना और यह सुनिश्चित करना कि भविष्य में गाजा इजराइल के लिए खतरा पैदा न करे। यानी दो लक्ष्य है, अपने सभी बंधकों को वापस लाना और गाजा के सैन्य क्षमता को इतना नेस्तनाबूद कर देना कि गाजा सॉरी हमास के सैन्य क्षमता को इतना नेस्तनाबूद कर देना, इतना बर्बाद कर देना है कि गाजा से फिर इजराइल पर उस तरह का हमला न हो सके। इजराइल के हालांकि इजराइल के प्रतिनिधि ने कहा कि अभी भी 120 बंधक हमास के कब्जे में हैं और हमास रहता के अभी भी इजराइल पे मिसाइल और रॉकेट से हमला जारी रखे हुए है। और ऐसे में इजरायली प्रतिनिधि ने कहा कि हमास पर और अधिक दबाव बनाने की जरूरत है और सुरक्षा परिषद द्वारा यद्यपि इनके लिए एक, एक प्रस्ताव पहले ही पार, पास किया गया था 25 मार्च को, लेकिन उसमें से इजरा हमास ने किसी भी बंधक को रिहाई नहीं की थी। ऐसे में इजराइल कह रहा है कि जब कार्रवाई तब तक जारी रहेगी जब तक सभी बंधक को वापस नहीं कर लिया जाता और हमास की क्षमताएं, सैन्य क्षमताएं नष्ट नहीं कर सकती। इजराइल का कहना है कि हम वार्ता में वार्ता को टाइम बाई जो होता है ना कि हमास अपनी क्षमता को मजबूत करने के लिए समय जो है समय के चाहिए उसको, इस ये करने नहीं दे सकते हैं। जब तक कि हमास ये करता रहेगा। हमारा लक्ष्य वही है, क्या अपने बंधकों को सकुशल वापस लाना या जितने भी बंधक हैं उनको वापस लाना है और हमास की सैन्य क्षमता को पूरी तरह से नेस्तनाबूद करना। तो ठीक है, अब आगे जो भी होगा देखा जाएगा। जरा सा गाजा में हमास इजराइल युद्ध को देखें तो देखिए शुरुआत सात अक्टूबर को हुई थी। दक्षिणी इजराइल पर हमास ने हजारों, करीब चार पाँच हजार रॉकेट मिसाइल से हमला, मिसाइल तो नहीं रॉकेट और मोर्टार इस तरह से हमला करता है और उस पर ऑपरेशन अल अक्स फ्लड के तहत जो है 1500 से 2000 करीब लोग जो है उसमें हमला जाते हैं और उस हमले में इजराइल के 1200 से 1300 लोग मारे जाते हैं, दो सौ तिरपन से ज़्यादा लोगों को बंधक बना लिया जाता है। और उस हमले के जवाबी कार्रवाई में इजराइल ने गाजा में जवाबी कार्रवाई करता है, जिसमें गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय का मानना है, हमास के स्वास्थ्य मंत्रालय का मानना है गाजा में कि छत्तीस हज़ार से ज़्यादा फिलिस्तीनी मारे गए हैं, अस्सी के अस्सी हज़ार के आसपास तिरासी हज़ार के अधिक लोग घायल हो गए हैं। संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था का कहना है कि इसमें गाजा की लगभग अस्सी प्रतिशत इमारतों को नष्ट कर दिया गया है। तो ये है इसको लेकर। और 25 मार्च को एक जैसे बताए हैं कि एक ट्रूस हुआ था, प्रस्ताव पारित किया गया था, लेकिन उस प्रस्ताव का कुछ भी नहीं हुआ है, लड़ाई बंद नहीं हुई है। इस बार देख सकते हैं कि शायद हो सके, क्योंकि ये प्रस्ताव खुद अमेरिका द्वारा लाया गया है और अमेरिका का कहना है कि हमने इजराइल से इस प्रस्ताव पे हस्ताक्षर करा लिया। हालांकि रूस का कहना है कि इजराइल ने इस पे हस्ताक्षर किया है या नहीं किया है उसको नहीं माना जा सकता, और इसी को लेकर वो मतदान प्रक्रिया से बाहर रहा था। चलिए जो भी होगा फिर आगे देखेंगे। आइए देखते हैं अगला है, कणिकीय वायु प्रदूषण के कारण दुनिया भर में करोड़ों लोगों की मृत्यु हुई है। देखिए ये कहीं आग जली हुई है और इस आग के कारण जो है धुआं निकलता है, धुआं के साथ पार्टिकुलर मैटर भी निकलता है, और जो पार्टिकुलर मैटर 2.5 होता है वो हमारे वो प्रदूषण यानी वायु प्रदूषण में जो पार्टिकुलर मैटर 2.5 होता है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि वो हमारे रक्त तक में घुल जाता है। तो एक सिंगापुर की एक विश्वविद्यालय है, उसने एक अध्ययन किया है कि पिछले 40 सालों में यानी दो हज़ार उन्नीस सौ अस्सी से लेकर 2020 के दौरान दुनिया भर में करोड़ों यानी साढ़े तेरह करोड़ लोगों की जान गई है, जिसमें से ज़्यादातर एशिया के हैं और उसमें भी चीन और भारत के ज़्यादातर लोग शामिल हैं। तो आइए ज़रा देखते हैं क्या मामला है, चर्चा में क्यों है, क्योंकि सिंगापुर के एक विश्वविद्यालय है नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, उसके शोधकर्ताओं ने 10 जून को अपने एक अध्ययन में परिणामों में खुलासा करते हुए कहा कि मानव निर्मित उत्सर्जन, जंगल की आग जैसे अन्य स्रोतों से होने वाले प्रदूषण के कारण 1980 से 2020 के बीच दुनिया भर में लगभग साढ़े तेरह करोड़ लोगों की असामयिक मृत्यु हो गई है। असामयिक यानी आ, समय के पहले ऐसी मृत्यु जिसे रोका जा सकता था या जिसका समय नहीं आया था, वो हुई है साढ़े तेरह करोड़। और महत्वपूर्ण बात है कि ये कह रहा है कि अल नीनो और हिंद महासागर डाइपोल जैसी जो जलवायु घटनाएं हैं, मौसमी घटनाएं हैं, उनके कारण हवा की सांद्रता बढ़ जाती है, जिसके कारण ये प्रदूषण प्रभाव और भी खराब स्थिति करते हैं। अनुमानों के अनुसार इसने बताया है कि लगभग चौदह प्रतिशत जो है ज़्यादा मौतें, असामयिक मौतें होती हैं। और इस शोधकर्ताओं ने पृथ्वी के वायुमंडल में कणिकीय पदार्थों के स्तर को नापने के लिए नासा के उपग्रह का प्रयोग किया है और इस अध्ययन में हांगकांग, ब्रिटेन और चीन के विश्वविद्यालय के लोग भी इसमें शोधकर्ता भी इसमें शामिल थे। यानी कई सारे देशों के विश्वविद्यालयों के शोधकर्ता नासा के अध्ययन के आधार पे 40 साल का एक व्यापक समय, एक काफ़ी बड़ा समय लेकर जो है अध्ययन किए हैं। तो ये कुछ इसकी महत्वपूर्ण बातें हैं। चलिए देखते हैं जो मेन क्या है कि अध्ययन के प्रमुख निष्कर्ष क्या निकला है। तो जो पार्टिकुलर मैटर 2.5 होता है, यह सांस के जरिए शरीर में जाने पर मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं, क्योंकि ये इतने छोटे होते हैं कि रक्त प्रवाह में प्रवेश कर सकते हैं। इनको निकल, ये इनका उत्सर्जन में वाहन, औद्योगिक उत्सर्जन, आग, जो आग मानव निर्मित आग है, जो जंगलों में आग लगती है, धूल भरी आंधियां जैसे जो प्राकृतिक स्रोत हैं, उनके कारण ये निकलते हैं। और सबसे बड़ी बात है, ये प्रमुख वायु प्रदूषण का तो कारण है ही। इस अध्ययन में पाया गया कि स्ट्रोक, हृदय, फेफड़ों की बीमारी, कैंसर जैसी बीमारियां जिनका इलाज किया जा सकता था या उन्हें रोका जा सकता था, इसके कारण लोग औसत जीवन प्रत्याशा से, यानी जो उनका समय से जिनको जीना, उससे पहले ही उनकी मृत्यु हो जा रही है। और इसमें इस समस्या यानी कहें कि इस कोड में खांच का काम करता है मौसम का मिजाज, जिसमें अल नीनो और हिंद महासागर डाइपोलर डाइपोल जैसे मौसम घटनाओं के कारण वायु में सांद्रता बढ़ जाती। क्यों? क्योंकि वायु में नमी आ जाता है, जिसके कारण सांद्रता बढ़ जाती है, जिससे मौतों में 14% तक की वृद्धि हो जाती है। यानी इन इस पार्टिकुलर मैटर या कणकी वायु प्रदूषण के कारण ये सारी बीमारियों में लोग समय से पहले मर जाते हैं, जिन्हें बचाया जा सकता है। और इसमें मौसम के यानी अल नीनो और हिंद महासागर डाइपोल जैसे मौसम के कारण ये समस्या और ज़्यादा गंभीर हो रही है और जलवायु परिवर्तन के कारण ये सारी चीज़ें और ज़्यादा दिखाई दे रही है, यानी भविष्य में ये समस्याएं और ज़्यादा जटिल होती जाएंगी। इस अध्ययन में कहा गया है कि एशिया में पार्टिकुलर मैटर टू पॉइंट प्रदूषण के कारण सबसे अधिक 9.8 करोड़ लोगों की असामयिक मृत्यु हुई, जिसमें से अधिकांश चीन और भारत में है। यानी दुनिया में देखा जाए साढ़े तेरह करोड़ लोगों की असामयिक मृत्यु हुई है, इसमें से एशिया में 9 करोड़ 80 लाख और इसमें से भी ज्यादातर चीन और भारत में हुए हैं। ये बातें ये कह रहा है। और बाकी पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया में भी 20 से 50 लाख अपनी संख्या जो है इसमें हुई है। और क्या कह रहा है ये अध्ययन का अगर महत्व के बारे में देखें तो ये अध्ययन वायु की गुणवत्ता और जलवायु पर अब तक का सबसे विस्तृत अध्ययन है, क्योंकि यह कणकी पदार्थों के व्यापक प्रभाव को 40 साल के समय अंतराल के आधार पर यह जांच रहा है। दूसरा है, ये निष्कर्ष बताता है कि जलवायु पैटर्न में परिवर्तन वायु प्रदूषण को बदतर बना सकता है, यानी अगर जलवायु पैटर्न बदल रहा है तो वायु प्रदूषण और ज्यादा खतरनाक हो सकता है। ऐसे में जब अल नीनो जैसी कुछ जलवायु घटनाएं होती हैं तो प्रदूषण का स्तर बढ़ सकता है, जिसका कारण, जिसका अर्थ है कि पीएम टू पॉइंट प्रदूषण के कारण अधिक लोग मर सकते हैं। तो ऐसे में यह अध्ययन कहता है कि वैश्विक आबादी की स्वास्थ्य की रक्षा को लेकर जब ये हम इस तरह के प्रदूषण पर ध्यान दें तो हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि इन जलवायु पैटर्न में किस तरह से बदलाव हो रहा है, क्योंकि ये अध्ययन पाता है कि अल नीनो और हिंद महासागर डाइपोलर जैसी घटनाओं के कारण असमय मृत्यु के मामले में 14% तक वृद्धि हो सकती है। तो जब भी आप वायु प्रदूषण या इसके कारण लोगों की स्वास्थ्य और जीवन के बारे में करेंगे तो उसमें ये भी ध्यान रखेंगे कि ये जलवायु परिवर्तन की घटनाएं या मौसमी घटनाएं लोगों के असमय मृत्यु की स्थिति को बढ़ा सकती है। तो ये इसके कुछ प्रमुख अध्ययन के निष्कर्ष रहे हैं। आइए अगला जरा हम देखते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 3 करोड़ नए घरों की मंजूरी दी गई है। देखिए ये जो तस्वीर है ये प्रधानमंत्री जी मोदी 3.0 या अपने तीसरे पारी में जो पहले मंत्रिमंडल की बैठक ले रहे थे उसके दौरान की ये तस्वीर है। और इसमें जो पहला फैसला ये किया गया है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 3 करोड़ नए घर बनाए जाएंगे। ठीक है, तो आइए जरा देखते हैं इसको कि इसमें क्या मामला है। तो नवगठित एनडीए सरकार ने 10 जून को अपनी पहली कैबिनेट बैठक में पात्र परिवारों की संख्या में वृद्धि, जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, 2016 में इसे जब शुरू किया गया था तो कुछ पात्रता की शर्तों के आधार पे कुछ लोगों को किया गया था। उस समय जो चीजें तय की गई थी उनमें से अधिकांश जो है प्रदान कर दी गई है। ठीक है, लेकिन जनसंख्या तब से लेके 24 यानी 16 से 24 8 साल में बहुत सारी जनसंख्या बढ़ी है। कई सारे परिवारों का जो है, एक परिवार थे उसमें से एक से ज़्यादा परिवार हुए होंगे, कुछ बच्चे रहे होंगे, अब वो अलग परिवार में रह रहे होंगे, जिसको देखते हुए ये कह रहे हैं कि अनुत्पन्न आवास आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना है इसके तहत 3 करोड़ नए आवास बनाने जा, बनाए जाने को लेकर मंजूरी दी गई है। और इसमें से जो 3 करोड़ नए आवास होंगे इसमें 2 करोड़ मकान प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण करके जो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है उसके तहत, और शहरी क्षेत्रों के लिए जो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी या अर्बन है उसमें 1 करोड़ शहरी घर बनाए जाएंगे। यानी जो 3 करोड़ है, 2 करोड़ ग्रामीण के लिए है, 1 करोड़ शहर के लिए है। साथ ही में जो अभी तक उपलब्ध आंकड़े हैं वो बता रहे हैं कि पिछले 10 वर्षों में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अब तक 4 करोड़ 21 लाख घर बनाए जा सकते हैं। कितने? 4 करोड़ 21 लाख, जिसमें से प्रधानमंत्री शहरी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत 2 करोड़ 61 लाख और बाकी शहरी के तहत देखा जाए तो बाकी 1 करोड़ 60 लाख घर जो है शहरी क्षेत्रों में बनाए जा चुके हैं। इस फैसले के महत्व को अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि करोड़ों भारतीयों के लिए जीवन की सुगमता और सम्मान को बढ़ावा देने के लिए जो है कैबिनेट ने इस योजना के विस्तार का फैसला लिया है और यह निर्णय देश की आवश्यकताओं को पूरा करने और यह सुनिश्चित करने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है कि प्रत्येक नागरिक बेहतर जीवन स्तर प्राप्त कर ले। देखिए, घर किसी भी परिवार के लिए एक बेसिक नीड होती है और ये ये जो घर बनाए जा रहे हैं इसमें ध्यान रखा जा रहा है कि मूलभूत चीजें रहे। यानी आप अगर इसको समझें कि ये घर ऐसे हैं जिसमें बिजली का कनेक्शन, गैस कनेक्शन और शौचालय और हर घर नल जल वाली जो योजना यानी स्वच्छ पेयजल, इन सारी सुविधाओं को भी इनके साथ जोड़ा जा रहा है ताकि ये बेसिक एमिनिटीज या जो लिविंग स्टैंडर्ड वाली चीज़ें हैं उसको लोगों को, उसमें लोगों के स्तर को बढ़ावा जा सके। और ये सारे जो मैंने चीज़ें बताई, आवास के साथ शौचालय, स्वच्छ पेयजल, बिजली, गैस, ये सारी चीज़ें जो multi poverty multi dimensional poverty index है जो है यूएनडीपी का, उसके इंडिकेटर में सुधार करके भारत में बहुआयामी रूप से गरीबी जनसंख्या को बाहर निकालने में मदद करता है। तो इसलिए देखा जाए तो इसका विस्तार समावेशी विकास और सामाजिक कल्याण के प्रति प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि सरकार के दृष्टिकोण को दर्शाता है। थोड़ा सा समझते हैं कि प्रधानमंत्री आवास योजना क्या है। तो देखिए, सरकार ने बुनियादी सुविधाओं के साथ घरों के निर्माणों के निर्माण के लिए पात्र ग्रामीण और शहरी परिवारों को सहायता प्रदान करने के लिए ये योजना लागू की गई थी। इस योजना के तहत निर्मित सभी घरों को केंद्र सरकार और राज्य सरकारों की अन्य योजनाओं के साथ कन्वर्ज किया जाता है या अभिसरण किया जाता है, जैसे घरेलू शौचालय, एलपीजी कनेक्शन, बिजली कनेक्शन, कार्यात्मक घरेलू जल नल कनेक्शन सहित अन्य बुनियादी सुविधाएं प्रदान की जाती है। यानी ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना आया है, ये बहुआयामी गरीबी सूचकांक का जो लिविंग स्टैंडर्ड वाले सारे जो छह आयाम हैं उनमें से सभी सभी आयामों को इसमें शामिल किया गया है, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो कम से कम अगर भारत अपने को विकसित देश बनने की इच्छा रखता है 2047 तक, तो आज भी अगर पांचवी अर्थव्यवस्था है तो इसे कम से कम उन बेसिक चीज़ों को, है ना, रोटी कपड़ा और मकान, तो रोटी कपड़ा तो चलो मिल ही रहा है, लेकिन अब मकान, और मकान में भी क्या-क्या, उसमें घरेलू शौचालय होना चाहिए, एलपीजी कनेक्शन होना चाहिए, बिजली कनेक्शन होना चाहिए, नल कनेक्शन होना चाहिए, और जो मकान हो वो ठीक-ठाक और खुले और हवादार होनी चाहिए। यानी अब वो मकान भी सारी बेसिक सुविधाओं, मैंने कह रहा हूँ सभी सुख सुविधाओं की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो बेसिक एमेनिटीज़ है उसके साथ जुड़े होने चाहिए। इसका ही एक रूप है, यानी देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना में दो हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और शहरी। जरा ग्रामीण के लिए देखा जाए तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का लक्ष्य ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले उन लोगों को पक्का घर उपलब्ध कराना है जिनके पास अपना घर नहीं है। इस योजना के तहत प्रदान की जाने वाली इकाई को एक लाख बीस हजार रुपए दिया जाता है वित्तीय सहायता, और पहाड़ी और कठिन क्षेत्रों में या जो इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान के जिले हैं उसमें एक लाख तीस हजार रुपए दिया जाता है। और ये तो एक लाख बीस हजार या एक लाख तीस हजार दिया जाता है, हालांकि सरकार अब इसमें साठ से अस्सी परसेंट वृद्धि करना चाह रही है, इसको डेढ़ लाख करना चाह रही है और इसको दो लाख करना चाह रही है। इसके अतिरिक्त भी जो लाभार्थी होते हैं, भाई जिनके पास घर नहीं है तो वह गरीब ही हैं, उन वो नब्बे दिन तक इसमें मनरेगा से रोजगार कर सकते हैं और इसके तरह देखा जाए तो अट्ठारह हजार रुपये को उनको एडिशनल आय मिल जाती है। और जो शौचालय निर्माण है उनके लिए भी उनको बारह हजार रुपये दिया जाता है। तो देखा जाए तो प्लेन क्षेत्रों में डेढ़ लाख रुपए और पहाड़ी क्षेत्रों में एक लाख साठ हजार रुपये, हाँ एक लाख साठ हजार रुपये जो है इसके तहत प्रदान किया जाता है। अब जो ये पैसा प्रदान किया जाता है इसमें केंद्र अधिकांश राज्यों में, यानी जो राज्य हैं विशेष श्रेणी के राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को छोड़कर जो बचे राज्य हैं उनमें साठ परसेंट केंद्र सरकार देता है, चालीस प्रतिशत राज्य सरकारों को देना पड़ता है। जो पहाड़ी या हिमालयी राज्य हैं और नॉर्थ ईस्ट के यानी विशेष श्रेणी के राज्य हैं वहां पे नब्बे परसेंट केंद्र सरकार देती है, दस परसेंट राज्य सरकार देती है और केंद्र शासित प्रदेशों में सारा का सारा पैसा केंद्र सरकार देती है। अभी तक अगर देखा जाए तो इसका जो चुनाव होता है कि किनको पात्र बनाया जाएगा, तो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना में जो एक साथ ही हुआ था, सामाजिक आर्थिक और जाति जनगणना दो हज़ार ग्यारह में हुआ था, हालांकि उसके डेटा नहीं प्रकाशित किए गए थे लेकिन वो सरकारी योजनाओं के लिए थे। तो उसी में जो आवास पात्रता के तहत जो क्राइटेरिया है उसके आधार पे इसका किया जाता है। और जो कैबिनेट ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए दो करोड़ अतिरिक्त किया है, वो ये जब योजना 2016 में शुरू की गई थी उसके तहत उस समय दो करोड़ पंचानवे लाख कहा गया था, उसमें से दो करोड़ इकसठ लाख बन गया है। जो कुछ कमियां रह गई हैं वो इसलिए कि कोरोना के कारण और कई सारे राज्यों में राज्य द्वारा भूमिहीन लोगों को जमीन उपलब्ध नहीं करा पा जा रही है, इसको लेकर समस्या है। वेस्ट बंगाल राज्य द्वारा जो है, यानी पश्चिम बंगाल राज्य द्वारा इसमें अपनी जो सहायता राशि है वो नहीं मिला। ये सब कुछ चीज़ों को लेकर दिक्कत के कारण कुछ अभी नहीं बन पा रहा है, लेकिन फिर भी दो करोड़ इकसठ लाख घर बनाए जा चुके हैं। उसके अतिरिक्त दो करोड़ का ये घोषणा किया गया है और ये घोषणा यानी दो मतलब ग्रामीण क्षेत्रों में दो करोड़ अतिरिक्त आवास की घोषणा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने अपने इंटरिम बजट में भी किया था। तो ये एक पूरा इसको लेकर आप समझ सकते हैं, ठीक है। आइए जरा सा जुड़े प्रश्नों को देख लेते हैं कि गाजा युद्ध समाप्त करने के उद्देश्य से सुरक्षा परिषद में पारित नवीनतम संघर्ष विराम प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अमेरिका द्वारा प्रायोजित इस प्रस्ताव सर्वसम्मति से पास किया गया है। इस प्रस्ताव में युद्ध का स्थायी और व्यापक अंत सुनिश्चित करने के लिए तीन चरणीय दृष्टिकोण की परिकल्पना की गई है, ठीक है। तो आप इसको देखिएगा, सॉल्व करिएगा। हाल ही में सिंगापुर के नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं के अध्ययन टीम ने पृथ्वी के वायुमंडल में कणी पदार्थ के स्तर को जांचने के लिए निम्नलिखित किस अंतरिक्ष संस्थान के उपग्रह डेटा का अध्ययन किया है? जाक्सा, ये जापान की अंतरिक्ष एजेंसी है। सीएनएसए, ये चाइना की अंतरिक्ष एजेंसी है। इसरो, ये भारत की है। नासा, ये अमेरिका की है। तो ये चार एजेंसियों में से आपको बताना है कि किसके आधार पे उसने किया है। तीसरा प्रश्न है कि चर्चा में रहे पार्टिकुलर मैटर 2.5 कणिकीय वायु प्रदूषण पर सिंगापुर के जो विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के अध्ययन टीम के निष्कर्षों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पीएम 2.5 प्रदूषण के कारण 1980 से 2020 के बीच दुनिया भर में लगभग साढ़े तेरह करोड़ लोगों की असमय मृत्यु हुई है। पीएम 2.2 प्रदूषण के कारण सबसे अधिक 9.8 करोड़ लोगों की असामयिक मृत्यु एशिया में हुई है, जिनमें से अधिकांश चीन और भारत में थी। तो ये दो स्टेटमेंट है, इनके आधार पर आपको प्रश्नों का जवाब देना है। अगला जो प्रश्न है वही है कि प्रधानमंत्री आवास योजना से जुड़े नवीनतम सरकारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 10 वर्षों में पात्र आर्थिक रूप से गरीब परिवारों के लिए कितने घर पूरे किए गए हैं? चार दशमलव दो एक करोड़, तीन करोड़, दो दशमलव नौ पाँच करोड़, दो दशमलव छह एक करोड़। अगर अभी समाचार हम जब मैं बता रहा था उसको ध्यान से लेक्चर सुने होंगे तो तुरंत बता देंगे, नहीं सुने होंगे तो पढ़ के कर लेंगे, ठीक है। अगला है, हाल ही में चर्चा में रहे पीएम आवास योजना ग्रामीण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस योजना के तहत वित्तीय सहायता के साथ लाभार्थी को मनरेगा के तहत 90 दिन का रोजगार भी दिया जाता है। यह सामाजिक, आर्थिक और जातिगत जनगणना 2011 डेटा में आवास अभाव का उपयोग करके लाभार्थियों का पहचान करता है। तो ये दो स्टेटमेंट है, इनके आधार पे आपको चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है।
चलिए आज इसमें देखिएगा, आप इसके नोट्स भी बनाइएगा, ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि वही आपको एग्ज़ाम में काम देता है। प्रश्न को भी सॉल्व करिएगा, आंसर भी आप कमेंट कर सकते हैं। आ, ये पूरा चीज़ जो है पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में हैंड आउट के रूप में मिलता ही मिलता है, तो आप उसको वहाँ से कर सकते हैं। कोई अलग से प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, अन्य सुझाव हो तो दे सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और पढ़ाई जारी रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।